दोस्तों, शाहरुख खान की अपकमिंग फ़िल्म पठान ने जो हंगामा खड़ा किया है, वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। शाहरुख खान की हालत कुछ ऐसी होती जा रही है जैसी धोबी के कुत्ते की होती है। वो ना अब घर के हो पा रहे हैं और ना ही घाट के। पठान फ़िल्म से ना सिर्फ़ हिंदुओं को ही बल्कि मुसलमानों को भी गहरी चोट पहुँची है और अब हिंदुओं के साथ साथ मुस्लिम कम्युनिटी भी एक्टिव हो गई है। अभी तक पठान फ़िल्म के गाने बेशरम रंग में दीपिका के भगवा रंग की बिकनी पर जब बखेड़ा खड़ा हो रहा था और ये कहा जा रहा था कि ये भगवा रंग हिंदुओं की आस्था का प्रतीक है, तब फिल्मी सितारे और एसआरके के फैंस का कहना था कि ये हिंदुओं की स्ट्रेटेजी है, वो जानबूझकर ऐसा कर रहे हैं। लेकिन अब सिर्फ़ हिंदू ही नहीं बल्कि मुस्लिम कौम ने भी पठान फ़िल्म के बॉयकॉट की डिमांड करनी शुरू कर दी है। पठान फ़िल्म का जमकर विरोध हो रहा है। एमपी और यूपी में इस फ़िल्म को तो बैन करने की डिमांड की गई है और अब ये डिमांड महाराष्ट्र में भी पहुँच गई है। अभी तक पठान फ़िल्म के खिलाफ जो बोल रहे थे वो हिंदू और सनातन धर्म के सपोर्टर्स थे, लेकिन अब मुस्लिम कम्युनिटी भी इस फ़िल्म के अगेंस्ट हो गई है। मुस्लिम कम्युनिटी के उल्मा बोर्ड ने इस फ़िल्म को ऑल ओवर इंडिया में बैन करने की डिमांड की है। उनका कहना है कि फ़िल्म का नाम पठान रखा गया है। फ़िल्म में शाहरुख खान के किरदार का नाम भी पठान रखा गया है और उन्हें बेशरम रंग में वर्गल हरकतें करते हुए दिखाया गया है। आसपास लड़कियाँ आधे अधूरे कपड़ों में गंदा डांस कर रही हैं। मुसलमानों में पठान सबसे रिस्पेक्टेड कम्युनिटी होती है। ऐसे में फ़िल्म में जो पठानों के बारे में दिखाया गया है, हकीकत में पठान ऐसे नहीं होते। हम चाहते हैं कि शाहरुख खान या तो इस फ़िल्म का नाम चेंज करें, वरना हम इस फ़िल्म को पूरी इंडिया में रिलीज़ नहीं होने देंगे। हम फ़िल्म के सेंसर बोर्ड को भी चिट्ठी लिखकर फ़िल्म का नाम चेंज करने की अपील करेंगे और अगर ऐसा नहीं होता है तो हम फ़िल्म के खिलाफ लीगल एक्शन भी लेंगे और एफआईआर करने की तैयारी तो हमने पहले ही कर ली है। साथ ही उल्मा बोर्ड ने यह भी कहा कि हम इस फ़िल्म को रिलीज़ होने से रोकने के लिए सारी पुरजोर कोशिश करेंगे, लेकिन पठान नाम के साथ इस फ़िल्म को बिल्कुल भी रिलीज़ नहीं होने देंगे। इस बात से पता चलता है कि पठान फ़िल्म से सिर्फ़ हिंदुओं को ही नहीं बल्कि मुसलमानों को भी तकलीफ़ पहुँची है। पठान फ़िल्म पर यह खतरा पहले ही मंडरा रहा था कि इसी बीच शाहरुख खान ने कुछ ऐसा कह दिया जिसके चलते ये फ़िल्म पर लगा ग्रहण और भी ज़्यादा गहरा होता दिखाई दे रहा है। कोलकाता इंटरनेशनल फ़िल्म फेस्टिवल में एसआरके ने अपनी स्पीच के दौरान कहा कि दुनिया चाहे जो भी कहे, मैं और मेरे जैसे पॉजिटिव सोच रखने वाले लोग अभी ज़िंदा हैं। इस फ़िल्म को लेकर जो नेगेटिविटी फैलाई जा रही है, वो टारगेटेड नेगेटिविटी है। उनके इस बयान के बाद लोग उनसे और भी ज़्यादा खफा हैं और इस फ़िल्म की बढ़ चढ़कर बॉयकॉट करने की डिमांड करने लगे हैं। दोस्तों, अगर हालात यही रहे तो वो दिन दूर नहीं जब सच में पठान को बैन कर दिया जाएगा। आपकी इस खबर पर क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ, जिससे हमारी सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचते रहें।